Roman Reigns के पास जो उनकी अनडिस्प्यूटेड WWE यूनिवर्सल चैंपियनशिप है उसको रखे हुए बहुत ज्यादा टाइम हो गया और अभी के हिसाब से आपको पता है WWE ने Roman Reigns और Cody Rhodes का जो मैच है उसको अनडिस्प्यूटेड WWE यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए wrestlemania के लिए ऑफिशियल कर दिया। अब सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या Cody Rhodes इस बार अपनी स्टोरी को फिनिश कर लेंगे क्या? और सब मतलब उससे भी बड़ी चीज Roman Reigns भाई उस बंदे के पास कितने टाइम से चैंपियनशिप है, क्या वो चैंपियनशिप हारने वाला है? तो इस वीडियो को एंड तक देखते देखते आपको उन सारी बातों का जवाब मिल जाएगा और ये वीडियो अनकट होने वाली है तो बिल्कुल आराम से रिलैक्स होकर मस्त तरीके से बातें होने वाली हैं। तो सबसे पहले मैं Cody Rhodes की तरफ से आपको बताऊंगा, Roman Reigns के भी कुछ ऐसे पॉइंट हैं जो बहुत सारे लोगों को पता नहीं, ऐसे क्यों लग रहा है कि रोमन तो बड़ी आसानी से ही हार जाएगा भाई, कोडी की तो स्टोरी चल रही है, तो शायद आपका भी वो जो दिमाग में एक, एक, एक गलत थॉट है वो भी शायद क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले Cody Rhodes की स्टोरी, भाई साहब ये स्टोरी अब फिनिश होनी चाहिए। मतलब ये इसलिए नहीं कि Cody Rhodes का कोई फैन बोल रहा है, मतलब पहली बात तो मैं न्यूट्रल पर्सपेक्टिव से बोल रहा हूँ, जैसे WWE बुक करते हैं ना वैसे आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ मैं चीजें। तो ये जो स्टोरी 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 इतना सब कुछ है, इतने टाइम से WWE इसको कर रही है और आपने देखा भी था कि ये मतलब अभी भी चल ही रहा है ट्विटर पे स्पेशली अगर आप एक्टिव हो गए, कैसे Cody Rhodes की स्टोरी के इतने सारे मीम्स बनते हैं। सबसे पहले तो ये जो स्टोरी का इतना बड़ा टैग लगा हुआ है, इस बार भी अगर Cody Rhodes wrestlemania में हार गया, उनकी स्टोरी फिनिश नहीं होती, तो फिर मैं नहीं समझ सकता कि आगे Cody Rhodes के लिए क्या हो रहा है। और अगर हम एक और साइड देखें Cody Rhodes की, जो कि उनको बहुत बड़ा ऐसा बनाती है कि भाई यही विजेता होने वाला wrestlemania के मैच का, क्लियरली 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 यहाँ पे एक चीज दिख रही है और वो है Cody Rhodes को WWE अपनी कंपनी का फेस बना। अब जब ये होता है ना कि फेस बनने वाला है तो ऐसा ऐसा लगता है कि अच्छा मतलब जो Roman Reigns अब तक कर रहा था वो Cody Rhodes करे, नहीं, इसका मतलब ये नहीं होता। इसका मतलब होता है WWE ने इस जनरेशन के हिसाब से अपना वो बंदा ढूंढ लिया है जिसके नाम पर WWE अपने प्रोडक्ट को मार्केट करेगी। पहले अंडरटेकर वो नाम हुआ करते थे, मतलब अंडरटेकर क्योंकि उनका डेडमैन वाला कैरेक्टर था तो ऐसा नहीं कह सकते कभी उनको फेस की तरह ट्रीट हुए, लेकिन हाँ WWE बेचने के लिए अंडरटेकर का बहुत यूज हुआ, वो नाम जॉन सीना का यूज हुआ। इवन आज के टाइम में बहुत सारे जो भी आप इस वीडियो को देख रहे हो वो किससे इंट्रोड्यूस हुए। अगर आप इवन अभी सड़क पे जाके बोलो किसी दादाजी से भी कि जॉन सीना अंडरटेकर, वो बोलेंगे WWE, समझ जाएंगे, हो सकता है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ बोलें, तो ऐसे नाम की बात होती है। ये नहीं अब जैसे Roman Reigns फेस बने, उन्होंने कंपनी को कैरी किया इतने टाइम से, तो क्या उन्होंने जॉन सीना की तरह काम किया? बिल्कुल नहीं भाई, उनका तो उल्टा कैरेक्टर था पूरा, नेगेटिव वाला, ट्राइबल चीफ वाला। और फेस Cody Rhodes क्यों बनने वाला, अगर आपको उस चीज का डाउट है तो भाई बता देता हूँ, Cody Rhodes ने ब्रॉक लेसनर को हराया है। कौन हराता है ब्रॉक लेसनर को? वो हराता है जिस पे WWE इन्वेस्ट करती है। पास में जाके देख लो, सेथ रॉलिंस ने हराया, सेथ रॉलिंस ने हराया ब्रॉक लेसनर को, Roman Reigns ने हराया है ब्रॉक लेसनर को। तो ऐसा ही नाम हरा पाते हैं ब्रॉक लेसनर को, ऐसा नहीं कि कोई भी उठ के आके हरा। ड्रू मैकेंटायर वो नेम है, उसके बाद से देखो ड्रू मैकेंटायर कैसे चमक रहा है, फिर चल रहा है, तो ये हो गया। दूसरी चीज, WWE ने उनको कवर स्टार भी बना दिया। कौन बनता है भाई गेम का कवर स्टार? वही तो बनता है जिसको लेकर WWE सोच रही होती है कि हाँ भी ये कुछ करने वाला है। और Cody Rhodes वो बंदा है जिसने अब तक वर्ल्ड चैंपियनशिप नहीं जीती, उसके बावजूद उसको ये चीजें मिल रही हैं। तो सोचो कितने बड़े लेवल पर WWE उसको देख रही है। बाकी आपको पता ही है कैसे कवर में, बैनर में, शोज के पोस्टर में, ट्रेलर में, ट्रक्स में, हर जगह पर Cody Rhodes का यूज होता है। तो ये एक सिंपल सी बात है समझने के लिए कि वो फेस बन रहे हैं नेक्स्ट, तो ऑब्वियसली फेस बंदा बनेगा तो फिर अगर उसके पास आज तक चैंपियनशिप ही नहीं है तो वो थोड़ा सा अजीब लगेगा। एक चीज और भी है कि last year W W Cody Rhodes Roman Reigns same match था, Cody Rhodes वाला मैच हार गए थे। तो सोचो क्या इज्जत का भाजी पाला होगा Cody Rhodes का अगर ऐसा हो गया कि वो इस बार भी Roman Reigns से नहीं जीते। समझ रहे हो बात की गहराई समझो थोड़ी। लगातार दो बार, मतलब मजाक तो छोड़ो, मजाक का भी जो extra pro max ultimate level है उस पर पहुंच जाएंगे Cody Rhodes. और अगर ये चीज हो गई तो फिर उनको कोई सीरियसली कभी लेने का ही नहीं है भाई। ये बात कितना Cody Rhodes का कोई बिल्कुल बड़ा वाला फैन होगा ना, बस वो सिंपैथी रखेगा Cody Rhodes के साथ कि यार इसके साथ अच्छा होना चाहिए था, आगे देखते हैं। सारे लोग अपना इंटरेस्ट ही खो देंगे Cody Rhodes में। और अगर आपको समझ नहीं आ रहा ना इसका क्या मतलब है, तो अगर आपको पांच साल हो गए कम से कम WWE देखते हो तो आपको ब्रॉन स्ट्रोमैन के कैरेक्टर के बारे में अच्छे से पता होगा कि यार जब वो ब्रॉन स्ट्रोमैन का कैरेक्टर था ना, आता था तो वो लेजिट फील होता था। लेकिन जब जब बड़े मौके आए, जब जब ऐसा लगा कि यार ब्रॉन के साथ अब कुछ होगा, लोग इन्वेस्टेड थे ब्रॉन में, WWE ने कभी उनके साथ कुछ सही तरीके से किया ही नहीं। थोड़े साथ उनके लिए प्रॉब्लम्स भी हो गई थी कि जैसे उनको हमेशा ऐसी जगह पर WWE डाल देती थी जहां पर ऐसा जैसे नो मर्सी का शो है, मुझे याद है ब्रॉक लेसनर और ब्रॉन स्ट्रोमैन का मैच था, वो वाला मैच अगर ब्रॉन स्ट्रोमैन उस दिन जीत जाता ना तो आज जो ब्रॉन स्ट्रोमैन है वो कुछ और ही होता। लेकिन क्योंकि WWE को ब्रॉक लेसनर को रखना था वहां पे, तो एक एफ फाइव में हार गए ब्रॉन स्ट्रोमैन वहां पे ब्रॉक लेसनर से। तो ऐसा होता है कि जब बात होती है कि कोई बंदे का कैरेक्टर जो ऐसा जा रहा था उस पर नीचे चला गया। सेकंड चीज यहाँ पे आती है कि जो WWE का भी ये डिसीजन हुआ है, बहुत ज्यादा फोर्स किया WWE के ने ऐसा कि Roman Reigns और रॉक का मैच करे। फोर्स किया इन द सेंस कि जो स्टोरी है वो चल रही थी Cody Rhodes और Roman Reigns के मैच की, लेकिन यार मेरे को अमेज़न की डिलीवरी वाले का कॉल आ रहा है, लेकिन अभी थोड़ा दो तीन मिनट रुकना पड़ेगा। तो जो स्टोरी थी, मतलब जो Roman Reigns और रॉक वाला मैच था, उस मैच को रॉक सामने है और उसके बावजूद वो मैच WWE को चेंज करना पड़ गया था। कैसे चेंज करना पड़ गया था? Cody Rhodes को ले आए। तो सोचो अब अगर wrestlemania के मूवमेंट में जाके वो जो मैच है वो Cody Rhodes नहीं जीत रहे तो फिर अब कैसा रिएक्शन मिलेगा उनको। तो ये चीज, जस्ट अ सेकंड, हाँ हाँ मेरा ये seven nine zero two six zero
Seven nine zero two.
six zero, ये नहीं पता मुझे मैं यहाँ पे कहाँ कट डालूंगा क्योंकि इतनी लंबी खिचड़ी तो नहीं दिखाने वाला मैं, बट इतना बता जहाँ हम थे अपने अपनी अपनी चीज़ पे कि जो जब WWE को अपना इतना बड़ा डिसीजन चेंज करना पड़ गया कि भाई रॉक और Roman Reigns का मैच वो नहीं कर रहे, तो सोचो अब Cody Rhodes के फैंस इसीलिए तो चाहते हैं कि Cody Rhodes wrestlemania में Roman Reigns से लड़े, क्योंकि वो अब उनको चैंपियन बनते हुए देखना चाहता है, स्टोरी फिनिश होते हुए देखना चाहते हैं। तो जब WWE ने इतना बड़ा अपना डिसीजन चेंज कर दिया तो क्या WWE ये करेगी कि उसके बाद भी वो मतलब फिर तो कुछ कहने के लिए करने के लिए कुछ बचा ही नहीं है। और थोड़ा सा अगर आपको ऐसा लगता है कि यार Cody Rhodes तो बिलीवेबल बंदा ही नहीं है Roman Reigns को हराने के लिए, तो उसका भी एक इलाज है WWE के पास। वो इलाज क्या है? इस पूरी स्टोरी लाइन के अंदर रॉक है। तो ओरिजिनल स्टोरी WWE ने ही चेंज कर दी। पहले ऐसा लग रहा था कि हेड ऑफ द टेबल बनने के लिए होगा Roman Reigns और रॉक का मैच, ये चैंपियनशिप इसमें होनी ज़रूरी है। लेकिन स्टोरी ही कुछ ऐसे चेंज हो गई कि अब ऐसा जरूरत भी नहीं महसूस होती कि रोमन और रॉक की स्टोरी में टाइटल होना चाहिए, अब स्टोरी ही चेंज हो गई है। तो रॉक की इन्वॉल्वमेंट होगी और शायद वो एक रीजन बन सकता है कि Cody Rhodes को थोड़ी सी आसानी हो जाए और ये वाला जो मैच है वो जीत जाए। तो ये बहुत सारे नजरिए मैंने आपको Cody Rhodes के गिना दिए। अभी देखो ऐसा नहीं है जैसे मैंने बोला Roman Reigns का बिल्कुल ही पत्ता कटा हुआ है। सबसे पहले तो क्योंकि रोमन इतने टाइम से चैंपियन है तो ऐसा भरोसा नहीं होता कि ये बंदा हारेगा, क्योंकि कई बार तो ऐसी भी चीज़ें सुनने को मिलती है कि ब्रूनो सैमर्टिनो का जो रिकॉर्ड है तीन हज़ार दिन का ऑलमोस्ट है वो, मतलब जितना भी Roman Reigns का रेन हो गया ना उतना ही और तब जाके Roman Reigns हारेगा, क्योंकि WWE नया ही रिकॉर्ड बनाना चाहते हैं। या फिर जैसे सितंबर के महीने में इस साल होगन का रिकॉर्ड टूटेगा, तो ऐसी चीजें हैं तो लगता है कि नहीं भाई ये चीज अब भी कैसे हो जाएगी। और जब Roman Reigns wrestlemania के दिन में उतरेंगे ना तो उनके तेरह सौ सोलह दिन हो जाएंगे एज चैंपियन। तो वो बंदा जब भी हारेगा तो कभी भी अंडरडॉग वो होता नहीं है। वैसे इंस्टाग्राम पे जाके ना आप रील मैंने एक बनाई है कि अगर आप इस मैच का सही विनर बता दोगे तो तेरह सौ सोलह के पीछे एक और जीरो, यानी कि तेरह हज़ार एक सौ साठ रुपये आपको मिल जाएंगे। <laughs> ये मतलब क्योंकि बड़ा क्वेश्चन है ना, तो आप रील पे जा सकते हो तो आपके पास मौका है, ठीक है। तो ये तो है Roman Reigns का रीज़न है। अब देखो जैसे मैंने आपको इतनी सारी चीज़ें समझाई गिनाई, मोस्टली मैं Roman Reigns के पॉइंट्स देखूँ तो वो यही है कि इतने टाइम से वो चैंपियन है, वो बंदा कैसे हार जाएगा। अभी ट्राइबल चीफ की स्टोरी हो सकता है और टेल होनी हो, तो जो मज़ा है ना ये शायद एंड हो जाएगा Roman Reigns के लिए और उनके फैंस के लिए। और Roman Reigns के फैंस के लिए इसीलिए क्योंकि भाई बहुत सारे लोग जो देख रहे हैं वो Roman Reigns के चैंपियन होने की वजह से ही देख रहे हैं, तो हो सकता है फिर उनका इंटरेस्ट ना आए एज चैंपियन ही वो देखना चाहे, तो ये WWE का इस नजरिए से कॉल हो सकता है। लेकिन ज्यादा जो मेजोरिटी में चीजें हैं वो आपको भी समझ आ रही होंगी Cody Rhodes की तरफ। अब देखो ये स्टोरी ना कभी भी चेंज हो सकती है। जैसे अभी हमने क्या देखा कि Roman Reigns और रॉक का, मतलब जो हम कह रहे थे कि रोमन तो तब तक टाइटल हारेगा ही नहीं जब तक रॉक नहीं आ जाता, लेकिन क्या वो स्टोरी अब वो नहीं बची स्टोरी। अब हेड ऑफ द टेबल बनने की स्टोरी तो है नहीं, पहले स्टोरी ये है कि सारे बंदे Cody Rhodes के अगेंस्ट हो रहे हैं पहले, तो स्टोरी कभी भी चेंज हो जाती है। तो अभी wrestlemania की एक प्रेडिक्शन वीडियो भी आएगी जो wrestlemania से कुछ दिन पहले होगी, दो तीन दिन पहले होगी या हो सकता है एक हफ्ते पहले, तो उसमें I think जो अभी एक दो महीने में और होने वाले हिसाब से क्या पता कुछ शिफ्ट आ जाए, लेकिन उस शिफ्ट के आगे ये चीज़ कभी भी नहीं डिनाई हो सकती कि अगर दूसरी बार भी Cody Rhodes हार गए ना फिर कुछ बचेगा नहीं, फिर कुछ नहीं बचेगा। और चाहे कितना ही बोल लो अरे कोडी को ऐसा कर देंगे वैसे कर देंगे, भाई जो एक लेवल होता है ना, उस, जो, जो एक लेवल होता है कि सुपरस्टार का, वो उस लेवल पे है तो एक परफेक्ट टाइम भी होता है उसको एलिवेट करने का। वो यहाँ से यहाँ आ गया फिर वहां जाएगा या नहीं जाएगा उसके बारे में कुछ नहीं कह सकते। तो बताओ फिर अब आपको क्या लगता है, अपना बता सकते हो इंस्टाग्राम की रील पे जाके। देखो यहाँ पे कमेंट करोगे तो कर लो, लेकिन इंस्टाग्राम की रील पे जाके करोगे तो फायदा भी हो जाएगा आपको। ये ऐसा बढ़िया लगा सुन के तो like share subscribe notification bell को ऑन कर देना, ऐसा कंटेंट इस चैनल के ऊपर आता रहता है। और तब तक आप जिंदगी के मजे लो, वरना पता है ना जिंदगी आप समझ ले। लेकिन अभी मैं कंफ्यूज हूँ कि वो जो कट मारना है अमेज़न की डिलीवरी वाला वो कहाँ मारना है, क्योंकि बोलता तो अनकट है, तो कहीं तो मारना पड़ेगा थोड़ा सा, तो थोड़ा सा।